Welcome friends, इस वीडियो में मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हमारा आज का टॉपिक है fond of. Fond of के बारे में जानेंगे और modal के साथ इसका किस प्रकार से स्ट्रक्चर होगा और इससे क्वेश्चन किस प्रकार से बनाए जाएंगे, उसका क्या स्ट्रक्चर होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा और इसके साथ इसके यूज़ को स्ट्रक्चर के रूप में बताऊंगा। तो मैं हूं अनिल कुमार, आप देख रहे हैं learn English in Hindi grammar conversation. तो चलिए शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो जानते हैं use of fond of. Fond of का यूज करेंगे हम शौकीन होना या शौक होना के अर्थ में या शौक रखना। ओके, इसका स्ट्रक्चर है subject plus is am are was were plus fond of plus verb की फोर्थ फॉर्म, मीन्स जब फर्स्ट फॉर्म में I N G जोड़ देते हैं प्लस ऑब्जेक्ट। और इसके साथ ही हम यूज करेंगे modal verbs के साथ और इसका इंटेरोगेटिव किस प्रकार से बनेगा इसके बारे में भी जानेंगे। तो आइए देखते हैं। You are fond of speaking English, आप अंग्रेजी बोलने के शौकीन हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमने सब्जेक्ट you, उसके बाद अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हमने हेल्पिंग वर्ब लिया are, you के साथ आर का यूज होता है, ओके, प्रेजेंट में। उसके बाद fond of, वर्ब की fourth form speaking, first form में I N G लगा हुआ है, उसके बाद object English. Okay, I am not fond of walking with others, मुझे दूसरों के साथ चलने का शौक नहीं है। तो ये नेगेटिव है, नेगेटिव आप लोग देख सकते हैं। I am not fond of, fond of से पहले हमने नॉट का यूज कर दिया, ये नेगेटिव हो गया वाक्य। I am fond of reading English books, मुझे अंग्रेजी किताबें पढ़ने का शौक है। He is also fond of reading an English book, उसे भी अंग्रेज इंग्लिश किताब पढ़ने का शौक है। तो उसे भी के लिए हमने क्या कर दिया, सब्जेक्ट is, okay, पहले सब्जेक्ट लिया, उसके बाद अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट is, उसके इसके बाद हम fond of से पहले आल्सो का यूज कर दिया, ये ध्यान रखिएगा। ओके, अगर भी आपको बोलना है, जैसे उसे भी, मुझे भी, I am also fond of, इस प्रकार से। ओके, तो ये सेंटेंस हो गया he is also fond of reading an English book, उसे भी इंग्लिश किताब पढ़ने का शौक है।
He is fond of eating sweets, वह मिठाई खाने का शौकीन है। I am fond of talking, मुझे बात करने का शौक है। You will be fond of walking, आपको चलने का शौक हो जाएगा। तो ये फ्यूचर की बात हो रही है, तो हमने will be का यूज़ किया है। ओके, सब्जेक्ट, उसके बाद will be fond of, फिर वॉकिंग वर्ब की fourth form. He is fond of teaching, उसे पढ़ने का शौक है। I am fond of speaking English, मुझे अंग्रेजी बोलने का शौक है। You may be fond of speaking English, तो यहाँ हमने मे बी जो कि modal है मे, उसके बाद बी का यूज़ किया है, तो मे बी। आप स्ट्रक्चर सिंपली जान सकते हैं अगर आप लोगों को टेंसेस की जानकारी नहीं, अदरवाइज मैं आपको बता भी देता हूँ। सब्जेक्ट, उसके बाद may be plus fond of, verb की फोर्थ फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। तो ये हो गया, आपको अंग्रेजी बोलने का शौक हो सकता है। You should be fond of speaking English, आपको अंग्रेजी का ओ सॉरी आपको अंग्रेजी बोलने का शौक होना चाहिए। You must be fond of English, आपको अंग्रेजी का शौक जरूर होना चाहिए। तो इसी प्रकार से आप मॉडल्स का यूज़ कर सकते हैं। He should have been fond of talking to the people, उसे लोगों से बात करने का शौक होना चाहिए था। पास्ट की बात हो रही है तो हमने should have been का यूज़ किया है। देखिए, I should have been fond of wearing good clothes, मुझे अच्छे कपड़े पहनने का शौक होना चाहिए था। I was fond of reading, मुझे पढ़ने का शौक था। He was also fond of doing this work, उसे भी यह काम करने का शौक था। अगर भी वाला वाक्य बनाना है आपको तो Fond of से पहले आल्सो का यूज कर दें। ओके, जैसे he was also fond of doing this work.
He was fond of talking with her, उसे उसके साथ बात करने का शौक था। तो इसी प्रकार से आप Fond of का यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी इजी है। स्ट्रक्चर मैं आपको बताता हुआ चल ही रहा हूँ। देखिए, he was fond of doing this work but now he is not. उसे यह काम करने का शौक था लेकिन अब नहीं है। तो यहाँ तक देखिए, सिंपल जो मैंने आपको स्ट्रक्चर बताया है, पहले सब्जेक्ट, फिर पास्ट की बात हो रही है, हमने वाज का यूज़ किया है, ही के साथ वाज का यूज होता है। उसके बाद Fond of doing verb की fourth form, other words this work. Okay, उसके बाद हमने बट का यूज़ किया, उसके बाद now he is not, मतलब कि अब नहीं, अब नहीं है। ओके, उसे यह काम उसे यह काम करने का शौक था लेकिन अब वह नहीं है। सॉरी, इसे कर देते हैं अब नहीं है। Okay, you were fond of walking outside at night, आप रात में बाहर चलने के शौकीन थे। He should also be fond of reading English book, उसे भी अंग्रेजी किताब पढ़ने का शौक होना चाहिए। तो उसे भी के लिए हमने क्या किया है, मैंने आपको बताया Fond of से पहले आल्सो का यूज़ करना है, लेकिन यहाँ पर हम शुड का भी यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हमने बी से पहले आल्सो का यूज़ किया है। ओके, देखिए, you should also be fond of doing good job, आपको भी अच्छा काम करने का शौक होना चाहिए। I should also be fond of walking in the morning, मुझे भी सुबह टहलने का शौक होना चाहिए। और आपको अगर क्वेश्चन बनाने हैं तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं। हेल्पिंग वर्ब को अगर आपको प्रेजेंट में बनाना है, प्रेजेंट के लिए आप is M R को यूज़ करेंगे। ओके, हेल्पिंग वर्ब को स्टार्टिंग में रखना है, उसके बाद सब्जेक्ट रखना है, उसके बाद Fond of वर्ब की फोर्थ फॉर्म और ऑब्जेक्ट, सिंपल बन जाएगा interrogative sentence. W H question के साथ बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब से पहले रख देंगे डब्ल्यू एच क्वेश्चन, जैसे कि ये है are you fond of speaking English. Okay, ये है क्या आपको क्या आप इंग्लिश बोलने का शौक रखते हैं।
ठीक है, अगर हम यहाँ पर कर दें आप इंग्लिश बोलने का शौक क्यों रखते हैं, तो ये हो जाएगा why are you why are you fond of speaking English। आप तो हमने डब्ल्यू एच क्वेश्चन को हेल्पिंग वर्ब से भी पहले रख दिया, तो ये हो गया why are you fond of speaking English। आप इंग्लिश बोलने का शौक क्यों रखते हैं और क्यों रखते थे, आप इंग्लिश बोलने का शौक क्यों रखते थे, तो ये हो जाएगा पास्ट की बात हो गई, क्यों रखते थे, why were you fond of speaking English। तो इस प्रकार से काफ़ी सिंपल है अगर आप क्वेश्चन बनाना चाहते हैं Fond of से।